आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello welcome to Doubtnut. तो आज इस क्वेश्चन हमसे पूछा गया कि which of the following are not amphiprotic in nature, ठीक है, amphiprotic in nature हमें बताना कौन सा नहीं है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि हमारे एम्फोप्रोटिक amphiprotic कौन से होते हैं। amphiprotic होते हैं जो हमारे एच पॉजिटिव एक्सेप्ट कर सकते हैं, ठीक है, और एच पॉजिटिव हमारा डोनेट भी कर सकते हैं, ठीक है। मतलब कि हमारा वो प्रोटॉन जो है उसको एक्सेप्ट भी कर पाए और हमारे प्रोटॉन को वो डोनेट भी कर पाए, ठीक है। मतलब कि वो हमारे जो होंगे प्रोटॉन हमारे कौन सा एक्सेप्ट करते हैं, प्रोटॉन हमारे एक्सेप्ट करते हैं ब्रॉन्स्टेड बेस, ठीक है, और प्रोटॉन डोनेट करते हैं हमारे ब्रॉन्स्टेड एसिड, ठीक है। तो हमारे ब्रॉन्स्टेड जो हमारा ब्रॉन्स्टेड बेस और ब्रॉन्स्टेड एसिड दोनों होंगे वो हमारे amphiprotic होते हैं नेचर में, ठीक है। और हमें ये देखना है कि हमारे कौन से दोनों नहीं है, मतलब कि दोनों या एक है या दोनों ही नहीं है, वो हमें चेक करना है, ठीक है। वही हमारे इस क्वेश्चन का आंसर होगा, ठीक है। जो दोनों ये प्रॉपर्टी नहीं शो करें वही हमारे amphiprotic नहीं होंगे नेचर में, ठीक है। तो ऑप्शन वन में हमें क्या देखा, ओ एच नेगेटिव, ठीक है। तो ओ एच नेगेटिव हम जो है ये एच पॉजिटिव एक्सेप्ट कर सकता है, ठीक है, बाकी प्रोटॉन को एक्सेप्ट कर सकता है, तो हमें यहाँ पे क्या मिलेगा, एच टू ओ, ठीक है। बट यहाँ पे हम जो है एच जो है यहाँ पे इसके पास एच है, बट ये एच को डोनेट नहीं कर सकता, क्योंकि अगर इसने यहाँ पे इसको एच को डोनेट कर दिया तो यहाँ पे हमारे पास जो है ओ टू नेगेटिव आ जाएगा, जो कि बहुत ही अनस्टेबल होता है, जो पॉसिबल नहीं है बनाना, वो हमारा इम्पॉसिबल होता है बनाना, ठीक है, नॉर्मल कंडीशंस में। तो इसलिए हमारा ओ टू नेगेटिव नहीं बनता, इसलिए हमारा जो है ये एच पॉजिटिव जो है डोनेट नहीं करता, ठीक है, प्रोटॉन को डोनेट नहीं करता, तो ये सिर्फ हमारा प्रोटॉन को एक्सेप्ट करता है, तो इसलिए हमारा ये क्या है, ये हमारा ब्रॉन्स्टेड बेस ही होता है। तो मतलब कि हमारा ये ब्रॉन्स्टेड एसिड है नहीं, तो मतलब कि हमारा amphiprotic भी नहीं होगा, amphiprotic भी नहीं होगा, ठीक है। तो इसलिए हमारे इस क्वेश्चन का आंसर होगा ये, ठीक है। अब ऑप्शन टू में देखते तो ऑप्शन टू में हमें एक अलग बोला है कि H two P O two negative, ठीक है, ये दे रखा है। तो इसका अगर हम स्ट्रक्चर देखें तो इसका हमारा स्ट्रक्चर कैसा होता है, तो यहाँ हमारे पास पी डबल बॉन्ड ओ होता है, ठीक है, एक, और यहाँ पे हमारे पास जो है एक एच, ये सेकंड एच, ठीक है, और यहाँ पे ओ के ऊपर नेगेटिव चार्ज, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास इसका स्ट्रक्चर है, तो ये हमारे पास यहाँ पे ओ के ऊपर नेगेटिव चार्ज है, तो ये हमारे प्रोटॉन को एक्सेप्ट कर सकता है, ठीक है। और हमें यहाँ पे क्या देगा, पी डबल बॉन्ड ओ, यहाँ पे दो हाइड्रोजन, ठीक है, यहाँ पे ओ एच, तो ये हमारे प्रोटॉन को एक्सेप्ट कर रहा है, मतलब कि हमारा ये ब्रॉन्स्टेड जो है बेस की तरह एक्ट करता है, ठीक है।
बट ये हमारा जो है यहाँ पे कोई एसिडिक हाइड्रोजन नहीं है, ठीक है, इस वाले में। तो ये हमारा कोई इसमें से एच पॉजिटिव हम जो है प्रोटॉन को यहाँ पे डोनेट नहीं करवा सकते, मतलब एच पॉजिटिव यहाँ से निकाल नहीं सकते। तो ये हमारा जो है ब्रॉन्ज एसिड की तरह नहीं करेगा, ब्रॉन्स्टेड एसिड की तरह एक्ट नहीं कर पाएगा, क्योंकि यहाँ प्रोटॉन को डोनेट नहीं कर सकता। तो ये भी सिर्फ हमारा ब्रॉन्स्टेड बेस ही होता है, सिर्फ एच पॉजिटिव एक्सेप्ट करता है, ठीक है। तो ये भी हमारा एम्फोटेरिक नहीं होता, तो ये भी हमारा इस क्वेश्चन का आंसर होगा। अब ऑप्शन थ्री की बात करें तो ऑप्शन थ्री में हमें क्या दे रखा है, यहाँ पे हमें दे रखा है H S O three negative, तो यहाँ पे नेगेटिव भी है, ठीक है। तो ये हमारा इसका स्ट्रक्चर देखें तो इसका स्ट्रक्चर हमारा कैसा होता है, यहाँ पे एस ऊपर डबल बॉन्ड ओ, ठीक है, यहाँ पे आएगा ओ एच, ठीक है, यहाँ पे ओ नेगेटिव, ठीक है। तो यहाँ पे ओ के ऊपर नेगेटिव चार्ज है, तो ये हमारा प्रोटॉन को एक्सेप्ट कर सकता है, ठीक है। तो हमें यहाँ पे क्या देगा, एस डबल बॉन्ड ओ, यहाँ पे ओ एच, यहाँ पे भी ओ एच, तो ये हमारे प्रोटॉन को एक्सेप्ट कर रहा है, तो हमारा ये ब्रॉन्स्टेड बेस की तरह कर सकता है, ठीक है। अगर हम यहाँ पे देखें इसके पास यहाँ पे एसिडिक हाइड्रोजन है, तो इसमें से एच पॉजिटिव हम निकाल भी सकते हैं, ठीक है। तो हमें यहाँ पे क्या मिलेगा, एस डबल बॉन्ड ओ, यहाँ पे ओ के ऊपर नेगेटिव, यहाँ पे भी ओ के ऊपर नेगेटिव। तो ये हमारा जो है एक तो ब्रॉन्स्टेड बेस की तरह भी एक्ट कर रहा है, और यहाँ पे हम एच पॉजिटिव जो है डोनेट भी कर सकते हैं, तो हमारा ब्रॉन्स्टेड एसिड की तरह भी एक्ट कर सकता है, तो ये हमारा जो है amphiprotic होगा। तो हमें तो अगर ये हमारा amphiprotic है तो मतलब कि हमारे इस क्वेश्चन का आंसर नहीं होगा, ठीक है। अब ऑप्शन फोर की बात करें तो ऑप्शन फोर में क्या दे रखा है, हमें एच एफ दे रखा है, ठीक है। तो एच एफ में हम जो है यहाँ पे ये हमारा इसके पास प्रोटॉन है, तो ये हमारा प्रोटॉन डोनेट कर सकता है, तो इसमें एच पॉजिटिव हम निकाल दें तो हमें क्या मिलेगा, एफ नेगेटिव, ठीक है। यहाँ पे एफ नेगेटिव मिल गया। और यहाँ पे हम देखें तो अगर इसमें हम एच पॉजिटिव ऐड कराते हैं, ठीक है, अगर हमने ऐड करा दिया तो हमें क्या मिलेगा, एच टू एफ पॉजिटिव। और हम हमारा एफ पॉजिटिव क्या होता है, हमारा एफ क्या होता है, हमारा बहुत ज़्यादा हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, ठीक है, हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, तो उस पर पॉजिटिव बहुत ज़्यादा अनस्टेबल होता है, ठीक है। तो यहाँ पे इस पर पॉजिटिव आ रहा है तो ये हमारा बहुत ही अनस्टेबल होता है, तो इस वजह से ये हमारा एग्जिस्ट नहीं करता, तो नॉट एग्जिस्ट, ठीक है। तो ये एग्जिस्ट नहीं करता, तो इसलिए हमारा जो है एच पॉजिटिव इसमें हमारा ऐड नहीं हो पाता। तो ये सिर्फ हमारा जो है एच पॉजिटिव डोनेट कर सकता है, तो मतलब हमारा ये ब्रॉन्स्टेड एसिड की तरह वर्क कर सकता है, हमारा ब्रॉन्स्टेड बेस नहीं बनाएगा, ठीक है। तो ये हमारा जो इसमें एच पॉजिटिव जो है यहाँ पे ऐड नहीं हो पाएगा, ठीक है, क्योंकि इसका ये हम एच टू एफ जो है पॉजिटिव जो एग्जिस्ट नहीं करता है, क्योंकि हमारा बहुत ज़्यादा हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, ठीक है। हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव भी हमारा पॉजिटिव कभी भी स्टेबल नहीं होता, तो ये सिर्फ हमारा ब्रॉन्स्टेड एसिड होता है, तो ये हमारा ब्रॉन्स्टेड बेस नहीं है, तो इसलिए हमारा ये भी एम्फोटेरिक amphiprotic नहीं होगा, ठीक है। तो ये भी हमारे इस क्वेश्चन का आंसर होगा। तो हमसे पूछा गया था कौन कौन से हमारे amphiprotic in nature नहीं है, तो हमारे कौन कौन से हैं, हमारा ऑप्शन वन, ठीक है, ऑप्शन टू और ऑप्शन फोर। तो हमारा आंसर है ऑप्शन वन, ऑप्शन टू और ऑप्शन फोर। तो मैं आशा करता हूँ कि आप ये कौन सा समझ पाए होंगे। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।